नमस्कार दोस्तों, Technical masti चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Apple कंपनी का रिसेंटली चलने वाला iPhone, जो है हमारे पास iPhone 15 Pro Max। इसकी करेंगे UNBOXING, नजर डालेंगे basic features, look design, camera पर देखेंगे कैसा रहता है ये iPhone आपके लिए। तो दोस्तों ऑलरेडी मैं कई सारे iPhone यूज कर चुका हूं। शुरुआत मैंने की थी iPhone 5s से, उसके बाद लिया 6s, फिर iPhone 12, 12 Pro Max, 14 Pro Max और अभी आ गया मेरे पास दोस्तों iPhone 15 Pro Max। इसे मैंने स्पेशली YouTube पर वीडियोस बनाने के लिए परचेज किया है दोस्तों। हो सकता है मैं काफी लेट हो गया हूं, लेकिन दोस्तों इसका रीजन ये है, ये जो iPhone होते हैं दोस्तों कुछ टाइम बाद इनका प्राइस भी ड्रॉप होने शुरू हो जाता है और ऑफलाइन स्टोर पर ये बहुत ही सस्ती रेंज में मिल जाते हैं। तो यही रीजन है मैंने iPhone को थोड़ा लेट लिया, चाहे 8 महीने बाद लिया है लेकिन लिया है दोस्तों। अभी आने वाले टाइम पर 16 Pro Max भी हम जरूर लेंगे। तो दोस्तों बॉक्स पैकिंग को देखें तो Mobile का डिजाइन आपको बॉक्स पर नजर आ रहा होगा। बॉक्स के ऊपर और नीचे की साइड Apple का लोगो, लेफ्ट और राइट साइड में iPhone लिखा हुआ है चमचमाते फॉन्ट में। बैक साइड में थोड़े बहुत हाईलाइट features को मेंशन किया हुआ है। बॉक्स पर जो लेमिनेशन लगा हुआ है इसे हम उतार देते हैं दोस्तों। इसके बाद हम इसकी UNBOXING करना शुरू करते हैं दोस्तों। तो ये जो यहाँ पर सील लगी हुई है इन्हें हम हल्के हाथों से रिमूव करना शुरू करते हैं और ये दोनों साइड से लगी हुई है। इन्हें निकालने के बाद हमारा जो iPhone है उसका बॉक्स सीधा ओपन होगा दोस्तों। तो चलिए फटाफट से बॉक्स ओपन कर लेते हैं। आप भी चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। जैसे ही बॉक्स ओपन होता है तो सबसे ऊपर Smartphone रखा हुआ नजर आता है, इसे हम रखते हैं फिलहाल साइड में। और अंदर देखें तो हमें यहाँ पर नजर आती है दोस्तों यूएसबी केबल। इस बार हमें यूएसबी केबल काफी अलग मिल रही है दोस्तों। केबल का डिजाइन आप देख सकते हैं, रस्सी लगी हुई है बाहर, मजबूत केबल है। जैसे कि आपने देखा होगा iPhone की जो केबल होती है नॉर्मली ये कॉर्नर जो होते हैं इसके टूटने लग जाते हैं, जैसे एक टाइम होता है उसके बाद इनकी लाइफ खत्म हो जाती है और ये टूटने लग जाते हैं, अंदर के सारे तार बाहर निकल जाते हैं। तो ऐसी प्रॉब्लम शायद इसमें देखने को नहीं मिलेगी, अगर देखने को भी मिलती है तो हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी जानकारी। तो type C to type C cable आपको मिल रही है। अब तो टाइप सी टाइप सी सब में हो गया है दोस्तों, तो ये अब नॉर्मल बात हो चुकी है। इसके बाद एक छोटा सा एनवेलप हमें दिख रहा है यहाँ बगल में, जिसके अंदर काफी सारे डॉक्यूमेंट जिनको हम बिल्कुल भी पढ़ना पसंद नहीं करेंगे, इन्हें कर देते हैं साइड। और अंदर हमें सिम इजेक्टर पिन और एक Apple का स्टिकर जिसे हम कहीं भी चिपका सकते हैं। ऑलरेडी मैं इन्हें कई जगह चिपका चुका हूं। हम आते हैं डायरेक्ट iPhone पर। तो ये देखिए दोस्तों, ये है iPhone 15 Pro Max। White colour variant मैंने परचेज किया हुआ है दोस्तों, तो मुझे मोस्टली व्हाइट या गोल्ड कलर ही ज्यादा पसंद आते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर लगा हुआ है स्टिकर, इस स्टिकर को हम हल्के हाथों से रिमूव कर देते हैं और इसके बाद हमारे सामने इसकी डिस्प्ले निकल के आ जाती है दोस्तों।
वही पुराना डायनेमिक आइलैंड जो कि 14 Pro Max 12 13 में भी दिया गया है, तो वैसा ही यहाँ पर कुछ चेंज नहीं किया गया है। तो कुछ चेंज होता तो और भी बढ़िया लगता। इसकी पावर ऑन करते ही Apple का लोगो हमें नजर आता है। इसके बाद जब हम इंस्टॉलेशन करेंगे तो यहाँ पर ये लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए पूछ रहा है, तो हेलो इसने हमें कर दिया है। आप इसका बैक पैनल एक बार देख लेते हैं दोस्तों। बहुत बढ़िया बैक पैनल दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पर काफी मजबूत लग रहा है। और ऊपर से मैंने 14 Pro Max अभी तक यूज करते आ रहा हूं, तो उसके सामने ये थोड़ा सा लाइट वेट फील हो रहा है दोस्तों। इसके अलावा पीछे की साइड आपको Apple का लोगो देखने को मिलेगा। कैमरा मॉड्यूल में ज्यादा कोई अंतर हमें देखने को नहीं मिलता है, जैसा कि पहले 12, 13, 14 Pro Max में थे वैसा ही कैमरा मॉड्यूल यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। लेंस में थोड़ा सा अंतर कर दिया है यहाँ पर दोस्तों। ये जो हमारे पास तीसरा लेंस है इस साइड वाला, इसमें जो अंदर कैमरा लेंस बहुत बड़ा हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा इसके जो रिंग है वो पूरे टाइटेनियम कॉर्नर है। पहले जो iPhone 14 Pro Max था उसमें चमचमाते नजर आ रहे थे, लेकिन यहाँ पर अभी टाइटेनियम बॉडी है तो यहाँ पर थोड़ा सा अलग आपको देखने को मिलेंगे। Mobile के राइट साइड में पावर ऑन की है, ऊपर की साइड कुछ नहीं दिखता, हालांकि डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिलता है। लेफ्ट साइड में एक एक्शन बटन आपको मिल जाता है दोस्तों। वॉल्यूम रॉकर्स यहाँ पर दिए गए हैं। सिम ट्रे आपको नजर आएगी, इसे ओपन करके देखें तो एक सिंगल सिम आप इस पर यूज कर पाओगे, बाकी तो आप ई सिम का यूज भी कर सकते हैं। बॉटम में प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसी मैंने इस Smartphone को इंस्टॉल किया तो इससे पहले इसने मेरे 14 Pro Max से जानकारी ली कि क्या आप इसका डाटा इसमें ट्रांसफर करना चाहते हो, तो आप यकीन नहीं करोगे दोस्तों 15-20 मिनट में सारा का सारा डाटा इसमें ट्रांसफर हो गया दोस्तों। आप दोनों फोन में एक जैसा डाटा, एक जैसी एप्लीकेशन, मेल आईडी भी लॉगिन नहीं करनी पड़ी, वाईफाई तक ऑटोमेटिक इस पर कनेक्ट हो गया। Smartphone को अपग्रेड करते हैं तो यहाँ पर काफी झंझट हो जाती है कि उस फोन का डाटा हमें ट्रांसफर करने में काफी ज्यादा टाइम लग जाता है। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले बिल्कुल सेम, काफी क्लैरिटी आपको डिस्प्ले में देखने को मिल जाती है। कलर्स तो काफी बढ़िया देखने को मिलेंगे। डिस्प्ले साइज वही सेम मिलता है दोस्तों, 6.7 इंच की full H D plus O L E D display. यहाँ पर डिस्प्ले साइज 14 Pro Max के बराबर ही है, जबकि iPhone 14 Pro Max size में थोड़ा सा बड़ा भी है दोस्तों। एस्पेक्ट रेशो है 19.5:9, स्क्रीन रेजुलेशन 1290 into 2796 pixel, pixel density 460 PPI की मिलती है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इस फोन में दिया गया है। टच ऑब्वियसली आपको काफी स्मूथ और फास्ट इसका मिलेगा। 159.9 मिलीमीटर इस Mobile की हाइट है, 76.7 मिलीमीटर की विड्थ और 8.2 mm की थिकनेस। वेट है इसका 221 ग्राम, जबकि 240 ग्राम के आसपास ये जो 14 Pro Max है इसका वेट बैठता था। टाइटेनियम बॉडी इस बार कर दी है तो ये काफी हल्की होती है, इसीलिए तो स्पेस क्राफ्ट जो होते हैं या फिर रोवर होते हैं उनमें भी यही बॉडी यूज की जाती है। फोन के अंदर 4422 mAh की बैटरी लगी हुई है। चार्जर आपको यहाँ भी अलग से ही परचेज करना पड़ेगा। Mobile 20 वॉट तक का चार्ज सपोर्ट कर लेता है।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर Mobile का जो इंटरफेस है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। होम स्क्रीन में राइट साइड में स्क्रॉल करते ही सारे के सारे फोन में मौजूद एप्लीकेशन आपको दिख जाएंगे। प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन, फालतू एप्लीकेशन iPhone नहीं देता दोस्तों, हम अपनी इच्छा अनुसार Apple स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। सारे के सारे यूजफुल एप्लीकेशन ही आपको यहाँ पर नजर आएंगे। Mobile के बैक साइड में गोरिल्ला ग्लास लगा हुआ है, वाटर प्रूफ है दोस्तों ये Smartphone. I P sixty eight की रेटिंग मिली हुई है और डस्ट प्रूफ भी है, तो यानी इसके अंदर ना पानी घुसेगा ना धूल घुसेगी। अब आप इसका प्रोसेसर जानना चाह रहे होंगे दोस्तों, तो 3.7 गीगाहर्ट्ज का हेक्सा कोर प्रोसेसर आपको इसमें मिलेगा। Apple A seventeen Pro का बायोनिक चिपसेट आपको इसमें मिल जाता है, जो बेस्ड है थ्री एन एम के फैब्रिकेशन पर। Apple का पहला Smartphone जिसमें थ्री एन एम का फैब्रिकेशन मिल रहा है दोस्तों। ग्राफिक आपको Apple के मिलते हैं जीपीयू वाले, और, और जो रैम है वो आपको मिलेगी एट जीबी की L P D D R five की। 256GB का स्टोरेज इस फोन में हमें दिया गया है। स्टोरेज टाइप एन वी एम ई का मिलता है दोस्तों। आप चाहो तो ज्यादा स्टोरेज वाला भी परचेज कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा पैसा और खर्च करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने इसे एक लाख अड़तालीस हजार पांच सौ रुपए में परचेज किया हुआ है। ऑनलाइन अमेजन पर भी आपको मिल जाएगा दोस्तों। शुरुआत में तो काफी महंगा था, और जो इसके दो स्टोरेज आपको ज्यादा चाहिए तो उसके लिए और ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे आप। इसके बाद कैमरा डिटेल्स पे आते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो कैमरा का मॉड्यूल है वो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, जहां लेंस आपको उठे हुए देखने को मिलेंगे और यहाँ मेन प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का दिया गया है, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 12 मेगापिक्सल का telephoto camera with LED flash light दिया गया है। फ्रंट में आपको 12 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा इस फोन में मिल जाता है। कैमरा क्लैरिटी काफी लाजवाब। इसका हम कैमरा review भी आगे आने वाले टाइम पर करेंगे, कंपैरिजन भी करेंगे 14 Pro Max से। बस आपका सपोर्ट बना रहे दोस्तों। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिए दोस्तों। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों ये Smartphone अगर आपको ऑफलाइन स्टोर पर सस्ते प्राइस रेंज में मिल रहा है तो परचेज करने का आप सोच सकते हो, नहीं तो 4-5 महीने बाद 16 Pro Max भी लॉन्च हो जाएगा, उसके बाद इसका प्राइस तो ऑब्वियसली और भी डाउन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सबके जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको एक नया Smartphone परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। मिलता है अगली वीडियो में अगली UNBOXING के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।